नमस्कार मैं डॉक्टर सुप्रिया दियो डेंटल की तरफ से आज हम बात करेंगे Missing यानि जो दाथ नहीं है उनको रिपलेस करने के क्या क्या तरीके हैं तीन तरीके हैं जिनके हम बात करेंगे पहला Removable Teeth, दूसरा Dental Bridge और तीसरा है Dental Implant सबसे पहले हम बात करेंगे Removable Denture के Removable Denture का मतलब है निकालने और लगाने वाले दान ये एक असान करीका है missing दातों को replace करने का ये दान्त fix नहीं होते हैं और इनको रोज निकाल कर साफ करना पड़ता है ये दान्त कम लागत में यानि कम पैसों में बन जाते हैं मगर शिर्वार्ट में इनको एड़्जेस्ट होने में कुछ टाइम लगता है आईए अब बात करते हैं डेंटल ब्रिज की जब एक या एक से ज़ादा दांत मिसिंग होता है जो उन मिसिंग दांतों को रिप्लेस करने के लिए आस पास के दांतों का सपोक लिया जाता है दांतों को पहले चारों तरफ से छूटा करके उन पे क्राउन लगाया जाता है जिसे आम शब्दों में कहते हैं कैप Dental Bridge एक फिक्स तरीका है दाथ लगवाने का आईए अब देखते हैं तीसरा क्या तरीका है इस वीडियो में जैसे कि आप देख रहे हैं Dental Implant के बारे में बताया जा रहा है Dental Implant एक सेफ और ईजी तरीका होता है जिसमें हमारे जॉब उन में जहां दात मिसिंग होते हैं वहाँ पे हम एक स्कूर जैसा डेवाइस को इंसर्ट करते हैं जिससे हम इंप्लांट कहते हैं और उसके उपर दात लगाया चाता है डेंटल इंप्लांट थोड़ा मेहंगा जरूर है मगर सबसे ज़्यादा कन्विनियंट और लंबे समय तक चलने वाला है